फिल्मी थिएटरों में 6 सितंबर को इमरजेंसी फिल्म रिलीज होने वाली है, लेकिन इसके पूर्व ही फिल्म पर रोक लगाने की मांग उठने लगी है। हिमाचल की मंडी सीट से एक्ट्रेस भाजपा सांसद कंगना रनौत की फिल्म इमरजेंसी का जबलपुर सिख संगत कमेटी के लोगों ने जिला कलेक्टर कार्यालय पहुंचकर विरोध प्रदर्शन किया है। कंगना की ये फिल्म पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कार्यकाल में लगाई गई इमरजेंसी पर बनाई गई है, जिसमें सिखों को खालिस्तान बताया गया। इसमें सिखों को नफरत का पात्र बनाया गया है, सिखों को निर्दय और जालिम बनाकर दिखाया गया है, जिससे उनकी छवि को ठेस पहुंची है, जिसको लेकर आज सिख संगत के लोगों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम जबलपुर कलेक्टर दीपक कुमार सक्सेना को ज्ञापन सौंपकर इमरजेंसी फिल्म पर रोक लगाने की मांग की है।
के तत्वाधान में हमारे आदरणीय हरेंद्र सिंह जी बब्बू के नेतृत्व में यह ज्ञापन जो माननीय कलेक्टर महोदय को दिया है, उसमें हमारा सविनम्र अनुरोध है भारत सरकार से और आप जी से कि भैया ये जो कंगना रनौत द्वारा जो इमरजेंसी फिल्म बनाई गई है, जिसमें सिखों के प्रति बहुत ही दुर्भावनापूर्वक उसमें कुछ पेश किया गया है, हम लोगों की सिखों की भावना को बहुत ठेस पहुंची है। तो हम चाहते हैं कि इससे कोई माहौल ऐसा ना बिगड़े, ये सद्भावना बनी रहे। ये आप विनम्र अनुरोध है सरकार से, माननीय से कि भाई इस फिल्म की रिलीज़ को रोका जाए। और हम चाहेंगे कि भारत सरकार एक ऐसी कमेटी बनाए कि जब इस तरीके की कोई फिल्म सेंसर बोर्ड से पास की जाती है तो उस सिखों की उस समिति को उसमें बुला के उनको दिखाया जाए क्या यह उचित है या नहीं अनुचित है, उनकी मतलब परमिशन लेके इसको रिलीज़ करने के लिए आगे बढ़ा जाए।
Bureau report, the Lokmangal news.